नमस्कार। कक्षा 10 अध्याय 14 सांख्यिकी। आज हम प्रश्नावली 14.2 का प्रश्न चार करेंगे। निम्नलिखित बंटन भारत के उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में राज्यों के अनुसार शिक्षक विद्यार्थी अनुपात को दर्शाता है। इन आंकड़ों के बहुलक और माध्य ज्ञात कीजिए। दोनों मापकों की व्याख्या कीजिए। बच्चों, माध्य आपने 14.1 में पढ़ा था, इसलिए उसी के अनुसार आप इस प्रश्न में माध्य स्वयं ज्ञात कीजिएगा। मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से इस प्रश्न का दिए हुए प्रेक्षकों का बहुलक ज्ञात करना सिखाऊँगा। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, माध्य आप स्वयं निकालिएगा क्योंकि आप 14.1 में सीख चुके हैं। आइए हम इस सारणी का बहुलक निकालते हैं। हमें यह सारणी दी गई है। अधिकतम बारंबारता, देखिए राज्यों और संघीय क्षेत्रों की संख्या में सबसे अधिक संख्या कौन सी है? 10। इसका मतलब अधिकतम बारंबारता है 10। तो इसी से हमें इसका बहुलक वर्ग ज्ञात होगा, क्योंकि जिस वर्ग में 10 है वही वर्ग बहुलक वर्ग होगा, अर्थात बहुलक वर्ग है 30 से 35। इसके अनुसार L होगा 30, जो कि बहुलक वर्ग की निचली सीमा होती है। F1 होगा 10, यानी कि बहुलक वर्ग की बारंबारता। F0 होगा 9, यानी बहुलक वर्ग से पिछले वर्ग की बारंबारता। और F2 होगा 3, यानी बहुलक वर्ग से अगले वर्ग की बारंबारता। H होगा किसी भी वर्ग के ऊपरी सीमा में से निचली सीमा को माइनस कर दीजिए। तो हमने बहुलक वर्ग की ऊपरी सीमा यानी 35 में से निचली सीमा 30 को माइनस किया तो हमें प्राप्त हुआ 5। आइए अब हम बहुलक ज्ञात करते हैं, जिसका सूत्र है L plus F one minus F zero बटा two F one minus F zero minus F two गुना H। देखिए बच्चों, L की जगह हम लिखेंगे 30 प्लस F one minus F zero यानी 10 माइनस नौ बटा टू एफ वन यानी दो गुना एफ वन की जगह 10, तो दो गुना दस माइनस एफ जीरो यानी 9 माइनस एफ़ टू यानी तीन गुना एच, एच है पांच तो गुना पांच। अगले स्टेप में तीस को ऐसे ही नीचे उतारेंगे, ऊपर अंश में दस में से नौ घटाने पर हमें प्राप्त होगा एक, नीचे दो दहे बीस, बीस में से नौ माइनस किया तो हमें प्राप्त हुआ ग्यारह, ग्यारह में से तीन माइनस किया तो हमें प्राप्त हुआ आठ, यानी अंश में आया एक बटा नीचे आया है आठ गुना पांच। अगले स्टेप में तीस प्लस पांच एकम पांच को आठ से भाग कर दीजिए। पांच को आठ से भाग करने पर हमें प्राप्त होगा शून्य दशमलव छह दो पांच। तो हमें प्राप्त हुआ तीस दशमलव तीस प्लस शून्य दशमलव छह दो पांच और तीस में शून्य दशमलव छह दो पांच को प्लस करेंगे तो हमें प्राप्त होगा तीस दशमलव छह दो पांच। तो इस प्रकार से हमारे पास बहुलक आया है तीस दशमलव छह दो पांच। तो बच्चों, प्रति शिक्षक विद्यार्थियों की बहुलक संख्या कितनी है? तीस दशमलव छह दो पांच। तीस दशमलव छह दो पांच। आशा करता हूं कि इस प्रश्न में बहुलक निकालना आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।